सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं तुम्हें क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का ये जो तुम्हारा चैप्टर नंबर फोर है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, तो इसके उन क्वेश्चंस को बताने वाला हूँ जो कि तुम्हारे एनसीईआरटी किताब से एग्जैक्टली आने वाले हैं। और न सिर्फ एनसीईआरटी किताब से बल्कि इसके आउट भी कौन-कौन से क्वेश्चन तुम्हारे पूछे जाएंगे वो भी मैं तुमको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। और हाँ, चैप्टर वन से लेकर थ्री तक की वीडियो ऑलरेडी बन चुकी है, अगर तुमने नहीं देखा हुआ होगा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, जाके देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो मेरा पहला एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन। यहाँ पे देखो, सबसे पहले एग्जामिनेशंस में तो ये तुम्हारा कभी नहीं आता है कि चेक करके बताओ कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है या नहीं है, ये परीक्षा में नहीं आएगा, तो ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरा ये जो तुम्हारा क्वेश्चन है, यहाँ पे तो सिर्फ दिया है कि इसको सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के फॉर्म में लाओ, बट एग्जामिनेशंस में तुमको उसकी वैल्यू भी फाइंड करने रहती है, मतलब x की जो भी वैल्यू होगी, जो भी इक्वेशन आएगा उससे जो भी x की वैल्यू आएगी वो भी तुमको फाइंड करने के लिए रहता है। जैसे कि यहाँ पे तुमको लेंथ और ब्रेड्थ फाइंड करने के लिए दिया हुआ है, इस तरह का क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में रहता है। ठीक है, वर्ड प्रॉब्लम में क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा, ये तुम्हारा वर्ड प्रॉब्लम में क्वेश्चन फाइव मार्क्स में भी एक आ सकता है, टू मार्क्स में भी आता है। ठीक है, तो दोनों के लिए ये इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तुम्हारे लिए। इसके बाद यहाँ पे ये जो तीनों क्वेश्चन है, तीनों का तीनों इंपॉर्टेंट है। खास करके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर तुम देखोगे इन चारों क्वेश्चंस में, तो ये क्वेश्चन नंबर ये जो तुम्हारा फोर है, ये वी वी आई क्वेश्चन है। ये मतलब कि पेपर में छपा हुआ रहता है, ये हर साल आता है, ये एक साल की बात नहीं है। इस तरह का जो क्वेश्चन है डिस्टेंस वाला, डिस्टेंस और स्पीड वाला, ये हर साल भाई पूछा जाता है। ठीक है, तो इसकी तैयारी अच्छे से ज़रूर करके जाना। अब एक दो क्वेश्चन मैं तुमको यहाँ पे और जो भी वर्ड प्रॉब्लम्स में आएंगे तुम्हारे बोर्ड परीक्षा में, तो वो मैं तुमको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। जैसे इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है, तो इन क्वेश्चन, इस क्वेश्चन की तैयारी कर लेना। देखो ये एनसीईआरटी का नहीं है, ये एनसीईआरटी से आउट है, बट ऐसे क्वेश्चन तुम्हारी परीक्षा में पूछे जाते हैं, इस वजह से मैंने यहाँ पे इस क्वेश्चन को दे दिया है। ठीक है, अगर क्वेश्चन बनाने में प्रॉब्लम होगी, समझ में नहीं आएगा, कमेंट कर देना, मैं दूसरे वीडियो में तुमको समझा दूंगा। ओके, और ये जो यहाँ पे और करके क्वेश्चन दिया हुआ है, सेम एज इट इज़ इसके टाइप का ही ये क्वेश्चन दिया हुआ है। जैसे कि मैंने कहा कि इस तरह के ही क्वेश्चन पेपर में बनते हैं। ठीक है, तो इस तरह का क्वेश्चन देखो, ये ऐसा यहाँ पे मैंने तुम्हारे लिए एक और दे दिया है, तो ये दोनों क्वेश्चन की तैयारी तो करके ज़रूर जाना। बाकी ये तुम एक दो तीन करो ना करो वो तुम, तुम, तुम पे डिपेंड करता है। अगर एक दो तीन करते भी हो तो वो शॉर्ट में आएगा, बट ये जो तुम्हारा फोर है ना, ये लॉन्ग में पूछा जाएगा फाइव मार्क्स में, तो तुम समझ सकते हो कि तुम्हारे लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये तुम्हारा दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करके जरूर जाना। फिर यहाँ पे टू मार्क्स के लिए भी इस तरह का भी एक क्वेश्चन तुम्हारा शॉर्ट में पूछा जाता है, तो इस क्वेश्चन को भी बना लेना। तीनों क्वेश्चन में अगर कहीं पर भी प्रॉब्लम होगा कमेंट कर देना, मैं तुमको इसका भी सॉल्यूशन अपलोड करके दे दूंगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
अब ऐसा क्वेश्चन तुम्हारा नहीं आने वाला है तो ये सब एग्जाम्पल करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फैक्टराइजेशन मेथड से फाइंड करो या फिर रूट्स फाइंड करो, नहीं आएगा, ये सब क्वेश्चन तुम्हारे नहीं आएंगे, ठीक है, रूट्स फाइंड करने के लिए। क्योंकि चूँकि देखो रूट्स फाइंड करने के लिए नहीं रहता है तुम्हारे क्वेश्चन में, अगर आता भी है तो वो जीरोस फाइंड करने के लिए रहता है, ठीक है। हालांकि जीरोस को ही रूट्स बोलते हैं, बट इसमें तुमको वेरिफिकेशन भी आता है जो कि हमने ऑलरेडी तुमको पॉलिनोमियल चैप्टर में बताया हुआ है, तो यहाँ से करने की तुमको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर देखो एक्सरसाइज 4.2, तो इसमें जो क्वेश्चन तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है वर्ड प्रॉब्लम में, ये क्वेश्चन नंबर 3, 4, 5 तीनों ही इंपॉर्टेंट है, 6 करने का ज़रूरत नहीं है। हालांकि देखो ये लेस चांस है कि परीक्षा में आता है, बट अगर बनेगा तो बना लेना, बट एग्जामिनेशन में इस तरह क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है। क्वेश्चन आना रहेगा यहाँ से तुम्हारा आ जाएगा 3, 4, 5 से, ठीक है। ये टू टू मार्क्स वाला क्वेश्चन है, और अगर ये परीक्षा में देता भी ना तो ये 5 मार्क्स में देता, ये कम मार्क्स में नहीं देता, ठीक है ना। हालांकि ऐसे क्वेश्चन नहीं आते हैं पेपर में, ऐसे टाइप के क्वेश्चन नहीं आते हैं। मैंने ऊपर में जो क्वेश्चन दिखाया डिस्टेंस स्पीड वाला, तो उस टाइप का आता है, डिस्टेंस स्पीड वाला क्वेश्चन आता है। इसके बाद अगला इसका तुम जो तुम्हारा टॉपिक है वो है तुम्हारा nature of the roots, and इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन 100% तुम्हारे पेपर में आने वाला है, ठीक है। इसमें तुम्हारा यहाँ पे ये देखो एक फॉर्मूला दिया हुआ है, minus b plus minus root under b square minus four a c by two a, ये क्वाड्रेटिक फार्मूला है ये, ठीक है, क्वाड्रेटिक फार्मूला है। अगर तुमको क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड से रूट्स फाइंड करने के लिए बोला जाएगा तो तुमको इस फार्मूला का यूज़ करना है, जिसमें यहाँ पे root under b square minus four a c क्या है, b square minus four a c है डी का वैल्यू एंड डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू, ठीक है। तो नेचर ऑफ द रूट्स में तुम ये चीज़ पढ़ो पढ़ोगे आगे, यहाँ पे तुम्हारा दिया गया है, क्योंकि नेचर ऑफ द रूट से क्वेश्चन तुम्हारा 100% आने वाला है, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट, अगर डिस्क्रिमिनेंट डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four a c, अगर ये जीरो से बड़ा आता है तो roots two distinct real roots बनता है, ये तुमको याद रखना है, ठीक है, यानी टू रियल रूट्स बनता है, टू रियल एंड डिस्टिंक्ट, ये तुम दोनों भी बोल सकते हो। दूसरा कि अगर b square minus four a c की वैल्यू एग्जैक्टली ज़ीरो के इक्वल होती है तो रियल रूट्स तो बनता ही है, लेकिन इसमें टू इक्वल रूट्स बनता है। दोनों में अंतर क्या है, इसमें टू डिस्टिंक्ट रूट्स मिलता है, मतलब दो अलग अलग रूट्स मिलते हैं, इसमें दोनों इक्वल रूट्स मिलता है। मतलब अगर x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो दोनों सेम वैल्यू आएगा, अगर टू आया तो टू आएगा, और इसमें अलग अलग आएगा, हो सकता है एक में टू आ जाए, एक में माइनस टू आ जाए, या फिर टू आ जाए थ्री आ जाए, तो इसमें वैल्यू अलग अलग तुमको मिलेगा, इसमें वैल्यू सेम मिलेगा, ठीक है। तो अगर सेम मिलता है तो रूट्स होगा वो रियल और इक्वल होगा, एंड अगर अलग अलग मिलेगा तो जो रूट्स होगा वो रियल और डिस्टिंक्ट होगा, ठीक है। और अगर b square minus four a c की वैल्यू जीरो से कम आ जाए, यानी नेगेटिव में आ जाए, जैसे माइनस थ्री आ जाए, ठीक है, b square minus four a c की वैल्यू फाइंड करें उसका वैल्यू माइनस थ्री आ जाएगा, तो वो नो रियल रूट्स होगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। मतलब रियल रूट्स होगा ही नहीं है, वो इमेजिनरी रूट्स होता है। ओके, समझ में आया। चलो अब ये वाला एग्जांपल है, इस ऐसा क्वेश्चन तुम्हारा पेपर में नहीं आएगा, करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह का भी वर्ड प्रॉब्लम नहीं आता है, बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इस तरह के पेपर में बिल्कुल भी नहीं आता है कभी भी। डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करने के लिए डायरेक्टली कभी नहीं पेपर में बनता है।
ठीक है, ये वन नंबर भी तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, तुम्हारे लिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, इसको जरूर कर लेना, इसको बिल्कुल भी मत छोड़ना। एंड इसी टाइप के ही पेपर तुम्हारे बने हुए रहेंगे, ठीक है, इसी टाइप के पेपर में क्वेश्चन रहते हैं। हंड्रेड परसेंट तुम्हारा ये दोनों में से एक क्वेश्चन आएगा, ये इस यहाँ से अगर नहीं आए तो सेम इसी तरह से रहेगा, बस वैल्यूज़ चेंज रहेंगे, ठीक है। बाकी थ्री वाला इंपॉर्टेंट नहीं है, फोर भी इंपॉर्टेंट नहीं है, फाइव भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें सिर्फ क्वेश्चन नंबर तुमको टू करना है। एंड यहाँ पे कुछ क्वेश्चन और मैं तुमको दिखा रहा हूँ जो कि मल्टीपल चॉइस में है, ये दोनों क्वेश्चंस को कर लेना। तुमको यहाँ पे रूट्स फाइंड करने के लिए बोला गया है, बोला गया है बताओ ये नॉट रियल है, रियल एंड इक्वल है, रेशनल एंड डिस्टिंक्ट है या फिर रेशनल एंड डिस्टिंक्ट है। तो रूल वही है, b square minus four a c निकाल के देखेंगे हम, देखेंगे डी की वैल्यू कितनी आ रही है, डी जीरो से बड़ा आ रहा है, डी जीरो से छोटा आ रहा है, या फिर डी की वैल्यू इक्वल टू ज़ीरो आ रही है। ये चीज़ हमको पहले चेक करना है। अगर डी जीरो से बड़ा आया तो रूट जो रूट्स होगा रियल एंड डिस्टिंक्ट होगा। तो रियल एंड डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट के लिए हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे इसका, ठीक है, नहीं रेशनल है, रेशनल अलग चीज़ हो गया, रियल नंबर अलग चीज़ हो गया, ठीक है ना, तो ये इसको नहीं यूज़ करेंगे। फिर अगर डी की वैल्यू ज़ीरो आ जाए तो फिर हम आ, बोलेंगे रियल और इक्वल है, ठीक है, चेक कर लेंगे डी की वैल्यू कितनी आ रही है, और ज़ीरो से अगर छोटा आ जाए डी की वैल्यू तो जो रूट्स होगा वो नॉट रियल होगा, सिंपल सी यही बात है, ठीक है। रेशनल और इरेशनल वाला फंडा यहाँ पे नहीं होगा, या तो ऑप्शन ए होगा या तो या तो बी होगा या तो ए होगा, ठीक है। देख लेना जो भी आएगा, कमेंट करके बता सकते हो कि इसमें आंसर क्या आया था या फिर इस क्वेश्चन का आंसर क्या आया था। सेम टाइप का क्वेश्चन है एंड इस तरह का क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में हंड्रेड परसेंट आने वाला है, ठीक है, ये पेपर में तुम्हारा छपा हुआ रहेगा। तो ये तो बात हो गई यहाँ पे जो तुम्हारे एन सी ई आर टी क्वेश्चन ये सब थे, ये दो मैंने तुमको एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिए हैं। एक चीज़ और तुमको मैं बताना चाहूँगा कि तुम्हारा इस चैप्टर से एक केस स्टडी बेस्ड भी क्वेश्चंस रहने वाला है, ये पक्का है कि केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन तुम्हारा यहाँ से रहने वाला है। तो यहाँ पे मैं तुमको एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन भी दे रहा हूँ। यहाँ पे देखो, अगर इस तरह का इस तरह का ग्राफ बनता है, ठीक है, तो समझ लेना ये एक पाराबोलिक ग्राफ बनता है और पाराबोलिक जो ग्राफ होता है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे तुम देख रहे होगे कि यहाँ पे ये जो ग्राफ बना है ये पाराबोलिक ग्राफ बना हुआ है, ठीक है। तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो क्वेश्चन है ये तुम्हारा केस स्टडी बेस्ड में दिया हुआ है। यहाँ पे ये ग्राफ एक दिया हुआ है, इसके कुछ यहाँ पे तुमको क्वेश्चन दिख रहे होंगे। इन क्वेश्चंस को बना के देखना, नहीं बनेगा कमेंट कर देना। मैंने तुमको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है एंड पेपर में तुम्हारा ये आने वाला है, इसी वजह से मैंने तुमको ये क्वेश्चन दिया हुआ है। ये पक्का है कि पेपर में तुम्हारा आएगा, ठीक है। केस स्टडी बेस्ड में यहाँ से एक क्वेश्चन तुम्हारा रहता है। अगर इस चैप्टर से केस स्टडी बेस्ड में देना रहेगा तो इस तरह का क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में रहेगा, ये सेम यही क्वेश्चन भी रह सकता है, ठीक है। तो चलो मैंने तुमको यहाँ पे पूरा एन सी ई आर टी क्वेश्चन करवा दिया है, जो भी एडिशनल क्वेश्चंस आएंगे वो भी मैंने करवा दिया है। बाकी अगर तुमको इससे प्रीवियस चैप्टर के क्वेश्चन देखने होंगे, चैप्टर वन का, टू का या थ्री का, जो भी क्वेश्चन तुम्हारे एन सी ई आर टी किताब से आएंगे तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ, जाके देख लेना। एंड नेक्स्ट चैप्टर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। Thank you, bye bye.